हेलो दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 3SC टोप लोड सेमी ओटोमेटिक वोशिंग मुशिन जो कि हमारी 11 या फे 10 जिक कैजी कैजी के साथ हमें देखने को मिल जाती है फुल साघ्जजन की केपैसिटी एनंदर देखने और हमें देखने देन को मिल जाती है तो आजए यार बिनादेरी कि हम स्टर्ट करते हैं वीडियो का फेक्ट ड्रेस्टिंग और फेक्राय वाली है वीडियो का पूरा वोश की जगहाता हुआ है ूसा पर हमारे पास जाती है समसिंग की द्रफ से यह समसिंग की द्रफ से वह सिंग उसीन आने वाली 11.5 केजिस की मैक्सिमम कपेशिटी हमें देखने को मिल जाती है और इसके स्पेशिवेशन वह फीचर की यदि बात की जाए तो इसके अंदर हमें हमें गाई इसके अंदर कलर लाइट ग्रिय देखने को मिल जाता है कपेशिटी सके अंदर में 11.5 केजिक यहां पर देखने को मिल जाती है जो की लार्ज फैमले के लिए बेस्ट है नंबर साइकल यहां पर फोर वोस शेकल यहां पर देखने को मिल जाते हैं वोस प्रोग्रेम और यह पूर्ण को बहुत जादा हेल्प देती है 1340 आरपियम की मैक्समीम स्पीड की यहां पर मोटर देखने को मिल जाती है जो कि हायर्ट आरपियम की देखने को मिल जाती है material stainless steel use किया गया है guys item weight की यदि बात की जाए तो guys इसके अंदर हमें 39,000 g यहाँ पर item weight देखने को मिल जाता है spin noise यहाँ पर हमें 60 dB तक देखने को मिल जाती है जो कि guys बहुत कम है normally यह देखने को मिल जाती है तो guys दूसरे नमबर में हमारे पास आजाती है whirlpool की तरफ से guys यह वो scene scene हमारी 10.5 kg की यहाँ पर देखने को मिल जाती है इसके capacity guys इसके अंदर हमें ऐसे बहुत से best feature देखने को मिल जाते हैं जो कि guys हमारे काम को और भी ज़्यदा असान होना देते हैं तो guys इसके अंदर हमें देखने को मिल जाते हैं इसके अंदर हमें dazzle gray color देखने को मिल जाता है auto restart का feature इसके अंदर देखने को मिल जाता है guys 3D scrub section इसके अंदर देखने को मिल जाता है hard water consumption का यहाँ पर option दिया गया waterproof control panel देखने को मिल जाता है 3D land filter इसके अंदर हमें देखने को मिल जाता है अटो रिस्टाट का फिचर भी यहां पर देखने को मिल जाता है फाइए जो कि मारे का प्टेक फ्रोग्रेमिंग खतमोने के बाद भाद बजर हमारा सारे अरे लगता है गाइस maximum rotation speed हमें 1700RPM के हिएंपर देखने को मिल जाती है guys capacity हमें इसके 10.5 kg maximum capacity हमें देखने को मिल जाती है जो कि eak large family के लिए best है गाइस noise level की पाथ की जांए तो guyz यहां पर 64 dB तक यहां पर noise level देखने को मिल जाती है जो की normal है guys तो guys तीसरे नमबर पर हमारे पास आजाती है LG की तरफ से यह वोशिंग मशीन गाइज बहुत ज्यादा इसका नाम चल रहा है यह वोशिंग मशीन ज्यादा तरह आपको ओफ लाइन मार्केट में देखने को मिल जाएंगी प्रन्तु गाइज ऐसी कुछ वोशिंग मशीन होती है जिसके रेट आपको बहुत ज्यादा दिया जाते हैं पर गाइज इसके कपेसिटी बहुत कम होती है जिनके अंदर बहुत कम मेटेरियल यूज किया जाता है तो गाइ इसके अंदर बेंघनी को मिल जाता है इस फिसलेवेसिवेस याँ पर भात की जाएँ तो गाइज यार रॉलरे जैट टेकनलोजी इसके अंदर यूज किया है जो है पर गेंदर यह ले श्म papa है गेंदर एकेंड को मिल जाता हाइच ड़ाफन बोगें देखने को सबाव क्हींब देखने को सब्सक्राइव का समय हाइस हायर स्पीड हमें देखने को मिल बेगी कर्IP maximum rotation speed हमें 1300 RPM की ही देखने को मिल जाती है guys noise level की यदि बात की जाए तो guys यार spinning का noise level हमें यहाँ पर 48 DB देखने को मिल जाता है item weight यहाँ पर 33,000 grams यहाँ पर item का weight देखने को मिल जाता है और guys यार हमारी वोशीं मुशीन की power consumption की यदि बात की जाए तो guys 410 यहाँ पर power consumption की देखने को मिल जाती है और यहाँ पर warranty की दि बात की जायाए तो guys यार सैमसें की वोशीं मसीन के अंदर हमें two years warranty product की देखने को मिल जाती है और guys यहार इसके price की दिंबात की है तो guys यार 17,448 रूपए यहाँ पर price देखने को मिल जाती है और युट के साथ Whirlpool के अंदर हमें 2 years की warranty product पर, 5 years की warranty हमें motor की, और प्राइज यहाँ पर, full यहाँ पर 17,000 यहाँ पर prize की देखने को मिल जाती है, और LGBTQ की बात की जाए तो guys 2 years warranty हमें product की यहाँ पर देखने को मिलेगी, guys 5 years की motor की warranty देखने को मिल जाती है, और 17,840 यहाप पर प्राइज इसकी देखने को मिल जाए तो गाइज इन तीनों वो सिंग्सिन के अंदर आपको कोई भी वो सिंग्सिन बेस्ट लगे आपको पसंद आये तो गाइज यार लिंक डिस्क्रिप्शन में है जल्दी परचेस कीजिए गाइज यदि आप हमारे लि के जाए लिंक के अंदर परचेस कीजिए तो गाइज यार मिलते हैं किसी नई वीडियो में नई टोपिक के साथ तब तक के लिए जय हिंद्व